अस्सलाम वालेकुम कैसे हो आप सब? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, हम भी ठीक है। तो आज आपके साथ थोड़ी सी शॉपिंग, थोड़ी सी शादी की दावत और शॉपिंग के बाद हम लोग ने होटल में क्या खाया थोड़ा थोड़ा सभी वीडियो हमने शूट किया था आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए। तो थोड़ा थोड़ा आप सभी देख लीजिए, हमें उम्मीद है इंशाल्लाह आपको ज़रूर से पसंद आएगा। थोड़ा सा मेरे बेटी के हमने शॉपिंग की है तो वो आपको दिखाएँगे और बाद में हमने होटल में क्या खाया है वो भी दिखाएँगे और शादी में भी लेके चलेंगे आप लोगों को साथ में। तो हमारे साथ में आप भी enjoy कीजिए, हमें भी बहुत अच्छा लगता है जब आपके साथ हमारे video शेयर होते हैं और मेरी बेटी तो बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। तो बाज़ार हम चले गए थे, हमें शादी में जाना था गिफ्ट लेने के लिए। तो बाज़ार जाने के बाद तो कुछ ना कुछ चीज़ें पसंद आ ही जाती है तो लेना ही होता है, जाना होता है एक चीज़, दो चीज़ लेने के लिए, लेकिन वहाँ पर जाने के बाद इतनी सारी चीज़ें पसंद आ जाती है तो फिर लेना ही होता है। तो ये मेरी बेटी जो आप लोगों को दिखा रही थी उसके लेगीज़ और वो प्लाज़ो, टॉप और ये मैक्सी, तो इस तरह से होता है हमारे साथ में। बाज़ार अगर चले जाओगे तो कुछ ना कुछ पसंद आ ही जाता है, तो फिर मन मानता नहीं, ले, लेना ही होता है फिर। तो क्या करें, आप लोगों के साथ ऐसा होता है कि नहीं, आप कमेंट करके ज़रूर से बताना। बाज़ार में अगर कितने भी पैसे लेकर जाओगे तो कम ही पड़ जाते हैं और चीज़ें पसंद ही आने लग जाती है। अभी क्या करें, मन ऐसी है, जो चीज़ पसंद आई बस मन करता है कि ले ले। तो इतना ज़्यादा तो नहीं, थोड़ा बहुत है, आप लोग देख लीजिए। मेरी बेटी आप लोगों को दिखा रही है और ये हमारी मैक्सी दिखा रही है, कॉटन की मैक्सी है। हम इसको नाइट में पहनना पसंद करते हैं। थोड़े से उनके खिलौने हैं और ये बड़ा वाला बाउल है और इस तरह की छन्नी अच्छी लगी तो ये एक हमने ले ली। और मेरी बेटी को पिंक कलर बहुत ज़्यादा पसंद है तो एक ये गाजर के लिए ले लिया छीलने के लिए। एक है घर में, लेकिन फिर ये पिंक कलर का अच्छा लगा तो ये एक ले लिया मेरी बेटी ने। पिंक चीज़ें उनको बहुत पसंद आती है। और ये बाउल देख लीजिए आप कितना प्यारा है माशाल्लाह। तो video के लिए हमको चाहिए तो ऐसे सब कोई भी चीज़ कहीं जाने के बाद अगर अच्छी लगती तो ले लेते हैं। और ये थैली आप देख सकते हो माशाल्लाह इतनी प्यारी है क्या बाज़ार वगैरह जाने के लिए बहुत अच्छी है। तो ये हमने एक ले ली। तो मेरी बेटी इसको भी आप लोगों को खोल कर दिखा रही है। अंदर छोटा सा पैकेट बना हुआ है और कलर बहुत ही प्यारा है। बाज़ार वगैरह जाते हैं तो थैली अच्छी होती है चीज़ें डालने के लिए। और ये खिलौने देख लीजिए मेरी बेटी के, फ्रूट्स है और स्टील का डब्बा है, गिलास है। ये अभी सब कुछ आप लोगों को दिखाएगी। इनका खिलौने वाला video आप लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया, उसे पसंद करने के लिए आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया।
और हमें उम्मीद है इंशाल्लाह ये भी आपको ज़रूर से पसंद आएगा। तो हमारी बेटी के खिलौने आप लोग देख लीजिए और कमेंट करके ज़रूर से बताना ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। ये छोटे छोटे गिलास है, आप देख सकते हो, बड़े प्यारे हैं माशाल्लाह, आप देख लीजिए। छोटे छोटे खिलौने बहुत प्यारे लगते हैं। जब हम छोटे थे तो हम भी कहीं भी जाते थे तो ले ही लेते थे। तो ऐसी हमारी बेटी भी वैसी है, कोई चीज़ अगर पसंद आई तो लेना ही होता। छोटा सा कप और तश्तरी है, वाइट कलर का आप लोगों ने देखा होगा, हमारी बेटी दिखा रही थी, ये चम्मच है। तो बड़े प्यारे होते हैं छोटे खिलौने तो हमारा भी मन मानता नहीं और बच्चों का भी नहीं मानता। जब पसंद आए जाता तो लेना ही होता है। ये टिफ़िन देख लीजिए, खोल कर दिखा रही है मेरी बेटी, बड़ा प्यारा है माशाल्लाह। छोटे छोटे खिलौने बहुत ही प्यारे होते हैं, लेकिन अभी पढ़ाई का टाइम है, बच्चे ने पढ़ाई में ध्यान देना चाहिए, लेकिन हमारी बेटी का पढ़ाई के साथ साथ खिलौने में भी बहुत ज़्यादा ध्यान है। उनका हर एक चीज़ में मन है, हर एक चीज़ मन लगा कर काम करती है माशाल्लाह। और आप लोगों के साथ उनका वीडियो शेयर होता है तो उन्हें बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है। तो इसके लिए देखिए डब्बा खोल कर दिखाई, फिर वापस उसको बंद किया, अभी फ्रूट्स आप लोगों को कट कर कर दिखाएगी। तो बहुत मेरी बेटी को आप लोगों के साथ कोई भी ऐसा वीडियो होता है उनका तो बहुत बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है फ्रेंड्स, हम क्या बताएँ आपको। और आप लोग कमेंट करके ज़रूर से बताना आप लोगों को हमारे कौन से वीडियो पसंद आ रहे हैं, ज़्यादा रेसिपीज़ वाले या ब्लॉग्स, हम कौन से वीडियो बनाए कौन से नहीं बनाए, कमेंट करके ज़रूर से बता दिया करें। आपकी राय, आपके कमेंट का हमें बेसब्री से इंतज़ार रहता है। एक कमेंट करके ज़रूर से बता दिया करें फ्रेंड्स, चैनल पे आप लोगों को क्या पसंद आ रहा और क्या नहीं आ रहा है, तो हम ज़्यादातर उस पर काम करने की कोशिश करेंगे। और यहाँ पर आप देख लीजिए मेरी बेटी आप लोगों को मैक्सी खोल कर दिखा रही है। हमारे Mumbai में हर जगह बहुत अच्छी मैक्सी मिलती है। हम गांव भी जाते हैं, मेरे फ्रेंड्स मेरे रिश्तेदार सब यहाँ से मंगवाते हैं तो हम यहाँ से लेकर जाते हैं। बहुत ही हर एक चीज़ अच्छी होती है Mumbai की, तो गांव भी जाते हैं तो लेकर ही जाते हैं वहाँ से। सबके फ़ोन आते हैं जब जाते हैं हम तो ये लेकर आओ वो लेकर आओ, तो फिर लेकर ही जाना होता है। हर एक चीज़ अच्छी होती है माशाल्लाह। थोड़ी बहुत शॉपिंग के बाद हम आ चुके हैं होटल। तो आप लोग होटल देख लीजिए, भारत होटल है और बहुत सारे लोगों को तो पता होगा ये होटल कहाँ पर है। भारत होटल बहुत ही फेमस और बहुत बड़ी होटल है माशाल्लाह। और यहाँ पर हर एक चीज़ बहुत टेस्टी होती है फ्रेंड, डोसा, इडली, मेहंदी वड़ा, हर एक चीज़ यहाँ की आप खा सकते हो। इतनी टेस्टी होती है कि हम आपको क्या बताएं। पेट भरेगा लेकिन मन नहीं भरेगा। तो लाइन लगाकर इस तरह से हम लोग बैठे थे, टेबल बिल्कुल भी खाली नहीं था। आप लोग देख सकते हो साइड में हम लोग बैठ चुके थे इधर पे। जब टेबल खाली होगा तब वेटर लोग आकर हमको बता देंगे कि उधर टेबल खाली हो चुका है, तो तब हम जाएंगे। तो यहाँ पर ऐसा होता है, कभी भी आपको टेबल यहाँ पर खाली नहीं मिलेगा, आपको वेट करना पड़ेगा, इंतज़ार करना पड़ेगा, थोड़ा सा बैठना पड़ेगा।
बैठने के बाद थोड़ा सा बैठोगे आप, तभी आपको यहाँ पर टेबल मिलेगा, ऐसा नहीं मिलेगा। लाइन होती है बाहर तक खड़े होना पड़ता कभी कभी अंदर बैठने के लिए वहाँ पर जगह नहीं होती तो बाहर लाइन लगाकर खड़े होना पड़ता है। लेकिन हर एक चीज़ फ़ेमस और इतनी टेस्टी होती है, हम आपको क्या बताएँ। बहुत सारे लोगों को तो पता होगा, लेकिन जिनको नहीं है, जो आसपास रहते हैं उनको तो पता है, लेकिन जिनको नहीं पता है तो आप लोग वहाँ पर जाकर खा सकते हो, enjoy कर सकते हो। घाटकोपर में होटल है ये, तो हम हमेशा जाते हैं, हमारे यहाँ से नज़दीक पड़ता है घाटकोपर, तो हम वहाँ पर जाकर खाते हैं। तो आप लोग भी घाटकोपर जाइए और यहाँ का मसाला डोसा खाइए। हमें उम्मीद है इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और कमेंट करके ज़रूर से बताना। पर हमारा यहाँ का सबसे फेवरेट मसाला डोसा है, तो हम यहाँ पर जाने के बाद मसाला डोसा ही खाते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है फ्रेंड्स, हम क्या बताएं आपको, उसका मसाला इतना टेस्टी होता है माशाअल्लाह, बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। तो हमने यहाँ पर मसाला डोसा खाया, पेट भरेगा लेकिन मन नहीं भरेगा, इतना हम आपको गारंटी देते हैं फ्रेंड्स, आपके साथ भी ऐसी होगा कभी आप जाओगे इस होटल। तो यहाँ पर देख लीजिए हमारा मसाला डोसा आ गया, मेरे हस्बैंड की चाय, मेरे हस्बैंड नहीं खाएंगे और मेरी बेटी भी इतना नहीं खाएगी, थोड़ा बहुत ही खाएगी। ये हमको ज़्यादा पसंद है तो हम ही खाएंगे, इनको जो पसंद है वो मंगवा कर खा लेंगे। हमने हमारा मसाला डोसा मंगवाया, फिर ये हमने खाया और पेट भर के हमने खाया, लेकिन मन नहीं भरता है। कभी भी ऐसा मन करता है कि जाके खाएंगे तो फिर बाद में खा ही लेते हैं जाके। तो ऐसा हमारे साथ होता है, आप लोगों के साथ होता है कि नहीं कमेंट करके ज़रूर से बताना। हमारे साथ तो ऐसे ही होता है, मसाला डोसे की बात आती है तो, बाकी और कुछ नहीं। मसाला डोसा हमारा बहुत बहुत फेवरेट है। मेरी बेटी ने तो थोड़ा बहुत खा लिया, फिर इनको फालूदा चाहिए था तो इनका फालूदा, मेरे हस्बैंड की चाय और हमने मसाला डोसा खाया पेट भर के, क्योंकि हमारा बहुत ज़्यादा फेवरेट है तो हम पेट भर के खाते हैं, लेकिन मन नहीं भरता है। हम आपसे फिर से एक बार कह रहे हमारा मन नहीं भरता है। बड़ा छोटा यहाँ पर जितना आपको ऑर्डर दे के मंगवाना है वो बनवा के देते हैं इस तरह से। यहाँ पर इतना बड़ा है, आप लोग देख लीजिए। तो बड़े बड़े यहाँ पर मसाले डोसे मिलते हैं, आपको जैसा मंगाना है आपके ऊपर है, आप मंगा कर enjoy कर सकते हो। तो ये गिफ्ट हमने लाया था, इसको पैक करके फिर हम लोग अभी जा रहे हैं शादी में। तो चलिए आप लोग भी हमारे साथ थोड़ा सा enjoy कीजिए। तो हम जा रहे हैं अभी शादी में, तो देख लेते हैं हमारी Mumbai की शादियाँ। यहाँ पर रात में शादी होती है, हमें बहुत अच्छा लगता है Mumbai में जब रात में शादी होती है तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है फ्रेंड्स, क्योंकि हमारे गांव में सुबह सुबह शादी होती है, रात में नहीं होती है। और Mumbai में सब रात में शादी होती है तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है माशाल्लाह। यहाँ का माहौल ही बहुत अच्छा लगता है रात के टाइम में अगर शादी होती है तो। और खाने के तो कहने क्या होते हैं, इतने सारे डिशेस होते हैं खाने में कि हम आपको क्या बताएं।
माशाल्लाह। तो Mumbai में हर जगह ऐसे ही होता है। और हमारे गांव की बिरयानी बहुत फ़ेमस है, शादी में वहाँ पर बिरयानी बनती है और नुक्ती बूंदी ये सब बनता है हमारे उधर, लेकिन हमारे वहाँ पर बिरयानी ज़्यादा फ़ेमस है। तो हर जगह की अपनी अपनी चीज़ अलग अलग हर जगह की फ़ेमस होती है। तो हमारी Mumbai की बिरयानी बहुत फ़ेमस है, ज़मज़म बिरयानी। और शादियों में तो मतलब स्टार्टर्स, कौरमे और पराठा ऐसे सब होता है, राइस ऐसा होता है। कहीं कहीं पर मिल जाती है ज़मज़म बिरयानी, कोई कोई ज़मज़म बिरयानी रखता है मतलब खाने में। तो हर जगह अपना अपना अलग अलग होता है, लेकिन हर जगह का अपना मज़ा अलग ही होता है माशाल्लाह, सबका अच्छा ही मज़ा होता है। तो यहाँ पर हम खाना खा रहे थे, आप लोग देख लीजिए, आप लोग भी हमारे साथ आइए खाना खाने के लिए। और video कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर से बताना। आप लोगों के साथ हम इतने दिल से video शेयर करते हैं, अच्छे से अच्छे रेसिपीज़ बताते हैं। तो फ्रेंड्स एक लाइक प्यार से कर दिया करें, एक कमेंट कर दिया करें। आपकी राय, आपके कमेंट का हमें इंतज़ार रहता है। आप हमारे कौन सी video देखना चाहते हो, कौन सी रेसिपी देखना चाहते हो, आप कमेंट करके ज़रूर से बताना। हम हर video अगर आप जो बोलोगे वो ऐसा हम करेंगे, जो रेसिपी बोलोगे वो हम बनाएंगे इंशाल्लाह ज़रूर से। तो आप लोग ज़रूर से बता दिया करें और एक लाइक कर दिया करें, लाइक में कंजूसी मत कर दिया करें फ्रेंड्स। आपके लाइक से हमारा हौसला बढ़ता है, हमें भी हिम्मत मिलती है आपके लाइक से, कमेंट से। और हर एक चीज़ में मेहनत होती है फ्रेंड्स, कोई बिना मेहनत का काम नहीं होता है, हर एक चीज़ में मेहनत होती है। तो पूरे दिल से, पूरे अच्छे से हम करने की कोशिश करते हैं। तो हमें उम्मीद है इंशाल्लाह आपको ज़रूर से पसंद आएगा। थोड़ा वक्त लगेगा लेकिन पसंद आएगा। तो चार पाँच video भी आप लोग प्यार दिखा रहे हो और भी हमारे बहुत सारी रेसिपीज़ है, बहुत सारे video है। तो आप लोग हमारे चैनल पे आइए, प्यार दिखाइए और हमें अपना सपोर्ट दीजिए। तो इंशाल्लाह आपको अच्छे से अच्छी video, अच्छी से अच्छी रेसिपी हम बताने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। हमारी तो पूरी पूरी कोशिश है कि हम अच्छे से अच्छा ही बताएंगे इंशाल्लाह। तो आज का ये video आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर से बताना है। अच्छा लगा हो तो video को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इसी तरह के अच्छे अच्छे video, अच्छी अच्छी रेसिपीज़ देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहना है, हमारे साथ बने रहना है। अपना और अपने फैमिली का बहुत सारा ख्याल रखिए, हमें अपने दुआओं में याद रखिए। तो मिलते हैं ऐसी झटपट कोई video के साथ इंशाल्लाह। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।